चलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूँ iphone के अंदर iOS का 15.4 का नया अपडेट आया है, या फिर बोल सकते हैं 15.4 का रोल आउट कर दिया गया है पब्लिक वर्जन को, जिसमें बहुत सारे नए फीचर्स को ऐड किया गया है और बहुत कमाल कमाल के वहाँ पर नए फीचर ऐड किए हैं। आज आपको मैं कुछ वहाँ के फीचर्स बताने वाला हूँ 15.4 अपडेट होने के बाद। उसके बाद नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा उसमें और कौन कौन से नए फीचर को ऐड किया गया है। तो दोस्तों वीडियो को स्किप मत करेगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ये आप समझ पाएंगे। दोस्तों चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोड़ा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो जैसा कि मैंने बताया, यहाँ पर आपको नए अपडेट या नए फीचर के बारे में बताने वाला हूँ। दोस्तों ये मैं आपको बताने वाला हूँ 13 mini के अंदर। यहाँ पर जो अपडेट आया है दोस्तों 1.2 का अपडेट आया आफ्टर 15.3 के बाद। यहाँ पर जो सबसे पहला जो हाईलाइटेड फीचर है आपको पता होगा, वहाँ पर फेस मास्क का। दोस्तों बहुत ही कमाल का ये फीचर है, आप मास्क लगा के भी अपने iphone को अनलॉक कर पाएंगे, वो भी बहुत ही फास्टली। तो उसके लिए दोस्तों करना क्या होगा, अपडेट करने के बाद आपको जाना है यहाँ पर अपने मोबाइल की सेटिंग पे। आपको यहाँ पर अपने मोबाइल की सेटिंग पे जाना है। सेटिंग पे जाने के बाद आपको यहाँ नीचे की तरफ जाएंगे, यहाँ पर आपको जाना है face and ID and password पे, और यहाँ पर आपका जो भी कोड है आपको वो डाल लेना है। कोड डालने के बाद आप नीचे देखेंगे आपको एक अलग से एक ऑप्शन मिल रहा है Face ID with mask का, आपको दिख रहा होगा। ये अलग से आपको मिलेगा अपडेट होने के बाद। आपको उस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपसे यहाँ पर ये ऑप्शन दिखाने वाला है, आपको ये ऑप्शन दिखा देगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है use face ID with a mask, और यहाँ पर आपको दिखा गया है आपको यहाँ पर Face ID के लिए अपने use face ID with mask, you want to need to wear a mask during a setup. यहाँ पर जब आपको सेटअप करना है तो आपको मास्क पहनने की ज़रूरत नहीं है, आपको विदाउट मास्क पहने उसको सेटअप कर लेना है। तो सेटअप करने के लिए आपको करना क्या है, मैं यहाँ से इसको रिकॉर्डिंग भी ऑन कर देता हूँ। सेटअप करने के लिए आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको इस पर क्लिक करना है use face ID with mask पे। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे वो आपको पूछेगा यहाँ पर आपको स्टार्ट करने के लिए, आपको यहाँ पर स्टार्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आपको स्टार्ट करना है तो आपको अपना चेहरा यूँ पूरी तरफ से यूँ राउंड करके ऐसे और यूँ करके उसको पूरी तरह से इनरोल कर लेना है। एनरोल करने के बाद आपको यहाँ पर डन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप डन पे क्लिक करेंगे यहाँ पर डन हो जाएगा। अगर आप यहाँ पर आप गिलास यूज़ करते हैं या बोल सकते हैं स्पेक यूज़ करते हैं तो आपको करना क्या होगा, यहाँ पर ऐड गिलास करके क्लिक करना है और वहाँ पर अपने गिलास वाली भी फ़ोटो को या बोल सकते हैं गिलास लगाने के बाद भी आपको अपने चेहरे को यहाँ पर कैप्चर कर लेना है। मैंने गिलास नहीं लगाया हुआ तो विदाउट गिलास वो कैप्चर नहीं करेगा, तो आपको यहाँ पर गिलास भी लगा लेना है। गिलास लगाने के बाद आपको अब करना क्या है, अब ये हो चुका है यहाँ पर एनरोल। अब मैं मास्क लगा लेता हूँ और उसके बाद आपको इसको अनलॉक करके बताता हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये मैंने मास्क लगा लिया है और मैं आपको थोड़ा दिखाने के लिए यहाँ पर मैंने ऐसा करा। अब मैंने यहाँ पर मोबाइल को लॉक करा। लॉक करने के बाद आप देखेंगे फट से यहाँ पर अनलॉक हो चुका है। आप देखेंगे ये अनलॉक हो चुका है। मैंने यहाँ से लॉक करा, लॉक करने के बाद मैंने यहाँ पर अनलॉक करने के लिए खोला और आप देखेंगे वो अनलॉक हो चुका है। आपको दिख रहा होगा ये क्विकली अनलॉक हो रहा है, मतलब बहुत ही अच्छे तरीके से ये वर्क कर रहा है ऑप्शन। मुझे तो बहुत शानदार लगा। यहाँ पर आपको एक और ऑप्शन दे दिया गया है। यहाँ पर अगर आपने Face ID के थ्रू कोई भी पासवर्ड फिल करते हैं या फिर बोल सकते हैं अगर आपने कहीं भी ऐप में कोई भी पासवर्ड लगा के रखा है तो आप इसके थ्रू मास्क लगाने के बाद भी उसको भी अनलॉक कर सकते हैं। मतलब कि जहाँ भी आपने पासवर्ड प्रोटेक्ट करा है वहाँ पर भी आप अपने मास्क के थ्रू उसको इनरोल कर सकते हैं। तो ये बहुत ही कमाल का फीचर है। अभी कोविड के टाइम पे तो बहुत दिक्कत होती थी, अगर घर पे हैं तो चलो ठीक है, कहीं बाहर हो या ऑफिस में हो या कहीं रास्ते में हो, अगर आपको अनलॉक करना हो तो बार बार मास्क को नीचे करना रहता था या फिर आपको अपना पासवर्ड वहाँ पर डालना रहता था। तो ये वाला फीचर सबसे बेस्ट लगा। उसके बाद दोस्तों जो नेक्स्ट फीचर बताने वाला हूँ वो है दोस्तों जो उसके बाद नए फीचर ये हैं, यहाँ पर उन्होंने कुछ इमोजीज को, नए इमोजीज को यहाँ पर जोड़ दिया गया है। यहाँ पर मैं आपको कुछ इमोजीज बता रहा हूँ, पर इसमें बहुत सारे इमोजीज को जोड़ा गया है। आप यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको देखेंगे यहाँ पर बहुत सारे नए इमोजीज को जोड़ा गया है। यहाँ पर आप बता देता हूँ आपको मैं, तो लाइक आप देख रहे हैं यहाँ पर जो फिंगर यहाँ पर बंद करके रखा है, ये यहाँ पर हाथ नीचे करके रखा आपको दिख रहा होगा, ये नीचे है, ये इसके नीचे, मतलब ये इतने सारे यहाँ पर कुछ कुछ यहाँ पर जोड़े गए हैं। उसके बाद यहाँ पर अगर आप जाएंगे हैंडशेक्स करते हैं तो हैंडशेक्स के हिसाब के लिए भी यहाँ पर उन्होंने नए नए यहाँ पर फिंगरप्रिंट्स को यहाँ पर इमोजिस को जोड़ा गया है और यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट्स भी यहाँ पर फिंगर इमोजिस को यहाँ पर जोड़ा गया है। तो सेकंड चेंजेस ये है। उसके बाद दोस्तों थर्ड बताने वाला हूँ वो भी बहुत कमाल का है। अगर आप अपने मोबाइल में ऑटोमेशन का यूज़ करते हैं तो ये कमाल का फीचर है। यहाँ पर क्या होगा, पहले क्या रहता था ऑटोमेशन की आप वहाँ पर नोटिफिकेशन को बंद या उसको ऑन नहीं कर सकते थे, बट यहाँ पर आप नोटिफिकेशन को भी मैनेज कर सकते हैं। कैसे? आपको कोई भी ऑटोमेशन क्लिक करके रखा है, आपको उस पर क्लिक करना है, इसको नोट आउट करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे नोटिफाई when run. अगर आप कोई भी ऑटोमेशन रन होता है तो अब आपको वहाँ पर नोटिफाई हो जाएगा कि वहाँ पर ऑटोमेशन आपका रन हो रहा है। तो ये फीचर भी बहुत ज़्यादा अच्छा है, क्या कि पता नहीं चलता था हमने जो भी ऑटोमेशन लगाया वो रन हो रहा है नहीं हो रहा। तो अब इसके थ्रू आप वहाँ पर पता लगा सकते हैं कि आपने जो ऑटोमेशन लगाया है वो रन हुआ, कैसे हुआ, तो आपको तुरंत वहाँ पर नोटिफिकेशन पे कर देगा। तो थर्ड फीचर ये था। उसके बाद दोस्तों फोर्थ फीचर दिया गया वो सीरी को लेके है। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ जाना है अपने मोबाइल की सेटिंग पे। सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ जाना है सीरी एंड सर्च पे। यहाँ पर आप जाएंगे सीरी वॉइस पे, तो आप देखेंगे यहाँ पर एक और नया वेरिएंट को वॉइस की आपको यहाँ पर जोड़ दिया गया। तो यहाँ पर एक नई लैंग्वेज को जोड़ दिया गया है, या बोल सकते हैं नई वॉइस को यहाँ पर आपको एड ऑन कर दिया गया है सीरी के अंदर। और यहाँ पर ऑफलाइन मोड के लिए भी कनेक्टिविटी दे दी। अगर आपके पास आईफोन टेन के एक्स आर के ऊपर है, एक्स आर इलेवन, ट्वेल्व या थर्टीन है, तो आपको ये फीचर मिल जाएगा। और जो Face ID वाला फीचर है वो भी ट्वेल्व के आईफोन ट्वेल्व और आईफोन थर्टीन वाली सीरीज़ के लिए है। अगर आपका फ़ोन इलेवन ट्वेल्व से नीचे है तो वो आपको Face ID वाला ऑप्शन आपके पास नहीं वर्क करेगा, मास्क विथ Face ID वाला ऑप्शन वर्क नहीं करेगा। दोस्तों यही कुछ नए चेंजेस थे या बोल सकते हैं जो नए फीचर थे मुझे लगे बहुत इंपॉर्टेंट नए फीचर्स। उसके बाद मैं एक और वीडियो बनाऊंगा, जैसा कि मैंने पहले कहा था, जिसमें पूरे एक एक छोटे छोटे फीचर को वहाँ पर डिस्क्राइब करूंगा। अगर आप, आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe करना ना भूलें, ताकि मैं और अच्छी अच्छी वीडियोस बनाने के लिए मोटिवेट हो चुकूँ। तो thank you. तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक जरूर करें। अगर आपको लगता है उसमें वीडियो कुछ कमी तो मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे डायरेक्टली कमेंट करके पूछ सकते हैं या फिर आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम करके भी पूछ सकते हैं। और सबसे जरूरी चीज़ दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया प्लीज़ मेरे चैनल Subscribe करना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thank you.